नमस्कार दोस्तों आज हमारे साथ है टाटा मैगना स्लीपर कोच बर्स यह बर्स मारको पोलो के दोड़ा बने जाती है और यह बर्स टाटा मोटर्स की 1822-69 चेसिस पर बने हुए है चले इसका एक शॉर्ट रियू देखते हैं तो यह देख सकते हैं कमप्लीजीट गारी का ल टेक्सल पर आपको लिफ्ट्रिन सस्पेंशन मिल जाता है इसमें जो ग्लास है आप काउंट कर सकते हैं वह काफी कमफर्टेबल हो जाती है और साइड में आपको मिलते हैं तफन ग्लास इसे आप ऐसे एमर्दिस एक्जिट भी यूज़ कर सकते हैं यह इसका रियर साइड रियर साइड में आपको यहाँ पर एमर्जिंस एक्जिट मिलता है और इस बस में भी आपको हैल्जन टेल लैंप्स दिये गए है टाटा मार्कोपोलो की जो बहुत सरी बसे से उनमें आपको हैल्जन बेस्ट टेल लैंप्स मिलते हैं यहाँ पर ब्रेक लैंप है यहाँ पर एक reverse parking camera भी दिया जाता है और night safety को बढ़ाने के लिए गाड़ी में आपर side में दो height marker lamp भी दिये गए है जिसके वज़े से जो गाड़ी की height है वो रात में आपको बता लग सकती है यहाँ पर आपको storage compartment मिलता है यहाँ पर चड़ने के लिए तीन step दी गई है और यहाँ पर इसका air filter location इस प्रकार इस गाड़ी का पूरा जो walk around है आपके सामने मोजुद है इस गाड़ी के front look की बात कर ले तो यहाँ पर आपको Tata Motors logo मिलता है यहाँ पर शांदर grill दी गई है इसे की साथ आप Tata का logo है Marko Bolo की beijging है यहाँ पर आपको इस bus में cross type में wipers मिलते है जो इस गाड़ी के glass को almost 70% तक clean करते है और यहाँ पर आपको electronically adjusted mirror भी मिलते है जिसके the current fascia है वो Marco Polo की बहुत सरी बसे से मैच करता है क्योंकि Marco Polo का एक unique design है Marco Polo की जो paradise to series है उसका inspiration इस bus में आता है और side में आप देख सकते हैं normal stop bus कड़ी है दोनों के design में मतलब एक थोड़ा सा आप similarity देख सकते कि यह थोड़ा चोटी है पर यह थोड़ी बड़ी है पर काफी यहाँ पर बढ़िया गाड़ी हाँ पर बने गई है चलिए इसके इंट्रियों के explore करते हैं इसमें आपको मिलता है यलोईश कलर में आपको यहाँ पर इंट्रेयम मिलता है इंट्रेयस की बात कर ले तो सबसे पहली बात जो इसमें sleeper बड़ लेवट है वो इसमें 2x1 मिलता है और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर reading light साथ को दिए गया है यहाँ पर दो दोनों पैसेंजर्स के लिए यहा यहाँ पर एक लैटर भी दी गई है यह देख सकते हैं जो इसमें seat indicator से यहाँ पर इस प्रकर दिये गए है यह काफी नया concept लगा क्योंकि बहुत सरी buses में यहाँ पर आता है पर इसमें काफी अच्छे से इन्होंने यह triangular pattern में दिया है और नॉर्मल बसे जो होती है 12 मिटर वाली वो यहाँ तक ही सिमित होती है पर यह 13.5 मिटर वारेंट है जिसकी वज़े से आपको यहाँ पर 6 additional sleeper board किये गए है और यहाँ पर इसका rear emergency exit इस side में आते है तो यहाँ पर नीचे उतरने के लिए spacing भी दी गई है जैसे कि आप check out कर सक में आपको मिलता है anti-skid vinyl flooring यह जो grass mat है यह तो इसमें आती है पर सथे जहाँ पर आपको anti-skid vinyl flooring मिलती है जिस पर fissle heart नहीं होती है क्योंकि जब कभी किसी flooring पर पानी वगड़ा होता है तो fissle ने की समस्या होती है पर इसके वज़े से fissle heart नहीं होती है और यह है इसमें आपको मिलता है four spoke steering wheel इसमें six speed manual transmission मिलता है dashboard की control आप देख सकते हैं यहाँ पर TFT monitor है AC unit है major system लगा हुआ है charger fan lights और birth light के control यहाँ पर दिखते हैं यह इसका शानदार instrument cluster यहाँ पर rpm meter oil temperature speedometer fuel level gauge और multi information display मिलता है steering के left hand side में cruise control और indicator के control है और steering के right hand side में आपको wiper के control दिख जाते हैं यहाँ पर head lamp के control है ABS, battery cut off switch, hazard lamp का button, regeneration on और regeneration off करने का control है आपको यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर mirror adjustment का button आपको दिया गया है नीचे parking brake है ड्राइवर की सहुलेट के लिए यहाँ पर sun visor मिलता है यहाँ पर एक fan दिया गया है यहाँ पर fire detection and suppression system यहाँ पर emergency help button है यहाँ पर CCTV दिया गया है यहाँ पर एक worsted box है cabin ventilation के लिए यहाँ पर काफी बड़िया सुईता दिया गयी है एक, दो, तीन, चार, पाँ, छे, साथ, आठ, नो, दस इस events मिल जाते है driver के cabin ventilation के लिए और speaker के लिए यहाँ पर एक spacing आपको दिया गयी है ventilation purpose के लिए यहाँ पर एक dug भी मिलता है और इस प्रकार इस गाड़ी का cabin view आता है तो यह थी Tata Magna slipper इस bus के technical specifications की बात कर ले तो इसकी जो lane थे वो 13.5 meters की है इसमें आपको 36 slipper बर्ट मिलते है इस bus का जो gross vehicle weight है यह 18,500 kg का है और इस bus में 220 HP का engine दिया गया है जो 6-0 Cummins का engine है इ इस bus की body Marco Polo ने build की है और Marco Polo की bus body building काफी अच्छी होती है Marco Polo company जो है ब्राजिल की बहुत बड़ी bus body building company है और इस bus करने manufacturing plant है वो धारावर करनाटक में है साथी साथ इस bus के अगर कीमत की बात कर ले तो basic pricing जो है almost 62 70 lakh रूपीज तक है पर यह गाड़ी compete करती है आईशर की 13.5 से साथ अशोक लेंड के अभी नई आई हुई 2513 से और इसे के साथ साथ यह bus compete करती है वालो की बी एट आर 13.5 में अगर आपको टाटा मार्को पोलो स्लीपर बर्स की वीडियो अची लगी हुए तो वीडियो के लाइक कीजिएगा चैनल पर नहीं होगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आपका रेंशुब रहे हैं जाहिंद जैभाट